एक तरफ T20worldcup में टीम इंडिया की सुपर एट राउंड में एंट्री के साथ उसका सेमीफाइनल के लिए नया सफर शुरू हो चुका है, तो वहीं टीम इंडिया के कप्तान RohitSharma अपनी ही टीम के लिए बोझ बनते जा रहे हैं। बोझ बतौर कप्तान नहीं बल्कि बतौर बल्लेबाज, क्योंकि वर्ल्ड cricket के सबसे खतरनाक बल्लेबाजों में शुमार RohitSharma की एक ऐसी कमजोरी अब जग जाहिर होती दिख रही है जिससे पार पाना RohitSharma के लिए टेढ़ी खीर साबित हो रहा है। नतीजा यह है कि T20worldcup में हर मौके पर रोहित ने अपना विकेट उसी कमजोरी के खिलाफ गंवा दिया है, जो कि सुपर एट राउंड के अगले मुकाबले में भी बांग्लादेश के खिलाफ हिटमैन के लिए नया चैलेंज रहेगा। दरअसल RohitSharma ने t20worldcup 2024 में अब तक कुल चार पारियां खेली हैं। इन चार पारियों में से RohitSharma तीन पारियों में आउट हुए हैं, जहां आयरलैंड के साथ मैच में रोहित रिटायर्ड हट रहे थे। वहीं विकेट गंवाने के तीनों मौकों में रोहित की समानता रही है। रोहित यहां बाएं हाथ के गेंदबाजों के खिलाफ लगातार आउट हो रहे हैं। पाक के खिलाफ रोहित को शाहीन अफरीदी ने आउट किया, तो वहीं यूएसए के खिलाफ वो सौरभ नेत्रवलकर का शिकार बने। अफगानिस्तान के खिलाफ फजल हक फारूकी ने रोहित को आउट किया। 2024 में T20 मैचों में तो बाएं हाथ के तेज गेंदबाज रोहित की कमजोरी बन चुके हैं। 2024 में अब तक आठ बार रोहित बाएं हाथ के तेज गेंदबाजों के शिकार बने हैं और तो और इन गेंदबाजों के खिलाफ रोहित सिर्फ 128 रन ही बना पाए हैं, यानी बाएं हाथ के तेज गेंदबाजों के खिलाफ रोहित का औसत महज 16 का रहा है। RohitSharma टीम इंडिया के कप्तान हैं, टीम के रेगुलर ओपनर भी वही हैं और कप्तान होने के नाते उनका यह खराब प्रदर्शन अब टीम इंडिया को भी मुश्किल में डालता दिख रहा है। रोहित लगातार बाएं हाथ के अच्छे गेंदबाजों के खिलाफ बड़ा स्कोर बनाने से चूक रहे हैं। अफगानिस्तान के खिलाफ वो सिर्फ आठ रन ही बना पाए, तो इससे पहले यूएसए के खिलाफ वो सिर्फ तीन रन, तो पाकिस्तान के खिलाफ महज तेरह रन बनाकर आउट हो गए। सुपर एट राउंड में टीम इंडिया की अगली टक्कर बांग्लादेश से है, जहां फिर से रोहित को बाएं हाथ के दिग्गज बांग्लादेशी गेंदबाज मुस्तफिजुर रहमान की चुनौती मिलेगी। ऐसा नहीं है कि बाएं हाथ के तेज गेंदबाज RohitSharma की परमानेंट कमजोरी है, क्योंकि वनडे वर्ल्ड कप के अलावा टेस्ट फॉर्मेट में भी रोहित ने कई मौकों पर इस कमजोरी से पार पाया है। लेकिन T20 cricket में लगातार दिख रही रोहित की यह नाकामी अब पूर्व दिग्गजों के भी सब्र का बांध धीरे धीरे तोड़ती दिख रही है। पूर्व भारतीय कप्तान सुनील गावस्कर ने तो RohitSharma को सलाह देने से भी इनकार कर दिया है। वो अनुभवी बल्लेबाज हैं, उन्हें पता है कि क्या करना है। गेंदबाजों के एंगल को देखते हुए आप RohitSharma को अपना खेल बदलने के लिए नहीं कह सकते। ये सब चीजें आप कर सकते हैं और समझ सकते हैं। वहां बैठकर आप उन सब के बारे में सोचें जो आपको करना चाहिए था। सीधे सीधे शब्दों में कहें तो सुनील गावस्कर ने भी RohitSharma की खराब फॉर्म पर चिंता जताई है। वो बस कहना चाहते हैं कि रोहित इस बात को समझें कि उन्हें खुद अब इस बात पर सोचने की जरूरत है कि टीम की बेहतरी के लिए वो क्या कर सकते हैं। आखिर क्यों बाएं हाथ के तेज गेंदबाजों के खिलाफ वो बार-बार अपनी विकेट गंवा रहे हैं। एक तरफ t20worldcup में RohitSharma और विराट कोहली की ओपनिंग जोड़ी लगातार निराश कर रही है, तो वहीं यशस्वी जायसवाल और संजू सैमसन जैसे cricketers को प्लेइंग इलेवन में मौका नहीं मिल पा रहा। बारिश के संकट के बीच सुपर एट राउंड के हालात किसी से छिपे नहीं हैं। रोहित को समझना होगा कि अब वर्ल्ड कप का हर मैच टीम इंडिया के लिए करो या मरो जैसी स्थिति पैदा कर सकता है। जाहिर तौर पर उन्हें अपनी।